नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Mahavir Vyas मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। क्या मास्टरबेशन करना सही है या गलत चीज़ है? अगर ये गलत है तो इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते और अगर साइड इफ़ेक्ट होते तो इसका होम्योपैथी में क्या उपाय, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। मास्टरबेशन करना पुरुषों में ये आम चीज़ है और 90% पुरुष जीवन में कभी ना कभी मास्टरबेट करते हैं और अगर ये नॉर्मली महीने में 2 से 3 बार किया जाए तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट नहीं होती। लेकिन अगर इसकी लत लग जाए तो इसके कुछ नुकसान ज़रूर होते हैं। जैसे कि अगर इसकी लत लग गई हो तो आपका माइंड जो है वो कंसंट्रेट नहीं कर पाता, जो आपका थॉट प्रोसेस है वो मास्टरबेट के रिलेटेड ही विचार इसमें चलते रहते, जिसकी वजह से आपकी एकाग्रता में कमी आ जाती है। सामाजिक तौर पे इससे अलगाव हो सकता है, क्योंकि जो मास्टरबेशन जो आदमी बार-बार करता है उसको अकेले रहना अच्छा लगता है, जिसकी वजह से उसकी सोशल लाइफ भी डिस्टर्ब हो जाती है। और शादी के बाद इसके जो ये असर होते हैं, जैसे जो पुरुष है उसको बहुत ही ज़्यादा मास्टरबेट करने की आदत होती है, वो खुद को तो हस्तमैथुन से संतुष्ट कर लेता है, लेकिन बाद में अपनी पत्नी को संतुष्ट नहीं कर पाता। तो इसकी वजह से जो शादीशुदा जीवन है इसमें अलगाव हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा हस्तमैथुन करने की वजह से लिंग को भी नुकसान हो सकता है। इसकी वजह से लिंग में तनाव की कमी आ जाती है, लिंग में पतलापन भी हो सकता है और जो लिंग की नसें होती है यानी कि पेनिस की जो ब्लड सप्लाई है वो कमज़ोर हो जाती है और लिंग में टेढ़ेपन की समस्या भी हो सकती है। अगर बहुत ही ज़्यादा किसी ने मास्टरबेशन किया है, या इसको हम बचपन की गलती बोलते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। अगर लिमिटेड मात्रा में किया है तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। तो अगर आप बहुत ही ज़्यादा मास्टरबेट नहीं करते, जैसे मैंने बताया महीने में 2 से 3 बार ही करते, तो इसकी वजह से आपको अगर टेंशन हो रहा है तो उसको दिमाग से निकाल देना चाहिए, मन में ग्लानि का भाव भी नहीं रखना चाहिए। लेकिन अगर इसकी वजह से आपको इम्पोर्टेंसी की समस्या आ गई है तो होम्योपैथी आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प कर सकती। तो आइए इसकी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले मैं जो होम्योपैथिक दो मदर टिंचर आपको बता रहा हूँ वो मास्टरबेशन की आदत छुड़ाने के लिए। पहला मदर टिंचर है Origanum-Q, यानी कि ओरिगेनम का मदर टिंचर, और दूसरा है Ustilago-Q, यानी कि अस्टिलागो का मदर टिंचर। अगर किसी को बहुत ही ज़्यादा मास्टरबेशन की लत लग गई और वो इम्पल्स इसको बार-बार आते रहते, वो रोक नहीं सकता, तो अस्टिलागो और ओरिगेनम का मदर टिंचर 10-10 बूंदे दिन में 3 बार मिक्स करके गुनगुने पानी के साथ लेने से मास्टरबेशन की इच्छा आपको कम हो जाएगी। ये बहुत ही इफेक्टिव मदर टिंचर है।
दूसरी मेडिसिन है Caladium-30, जिसको सेक्सुअल एक्साइटमेंट जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, लेकिन इरेक्शन नहीं हो पाता, यानी कि जो लिंग है वो कड़क नहीं हो पाता और बहुत ही अर्ली डिस्चार्ज होता है और कभी-कभी जो इरेक्शन है वो पेनफुल हो रहा हो तो कैलेडियम को 30 पोटेंसी में दिन में दो बार लेने से बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलता है। इसकी थर्ड मेडिसिन है Lycopodium-30। जो लाइकोपोडियम का पेशेंट होता है इसको एंग्जाइटी की वजह से परफॉर्मेंस में कमी आ जाती है, जब भी वो परफॉर्म करना चाहता है तो इरेक्शन बिल्कुल नहीं हो पाता। तो अगर एंग्जाइटी रिलेटेड अगर ये प्रॉब्लम है इम्पोर्टेंसी का, तो लाइकोपोडियम को 30 पोटेंसी में दिन में दो बार लेना चाहिए। इसकी नेक्स्ट मेडिसिन है Agnus castus-30। एग्नस का जो पेशेंट होता है इसको इरेक्शन बिल्कुल नहीं होता और जो इच्छा होती है वो भी बिल्कुल नहीं होती। तो अगर इरेक्शन भी नहीं हो रहा है और सेक्सुअल डिज़ायर भी बिल्कुल नहीं है तो Agnus कास्टस को 30 पोटेंसी में दिन में दो बार लेना चाहिए। फिफ्थ इसकी मेडिसिन है Selenium-30। सेलेनियम का जो पेशेंट होता है इसको प्रीमेच्योर डिस्चार्ज का प्रॉब्लम होता है और साथ में यूरिन के साथ वीर्यस्खलन भी हो जाता है, जिसको हम स्पर्मेटोरिया बोलते हैं। तो या यूरिन या स्टूल के साथ अगर स्पर्मेटोरिया का प्रॉब्लम हो तो सेलेनियम को 30 पोटेंसी में दिन में दो बार लेना चाहिए। इसकी नेक्स्ट मेडिसिन है वो भी एक मदर टिंचर है जिसका नाम है Damiana-Q, यानी कि दामियाना का मदर टिंचर, जिसको शीघ्रपतन, लिंग में ढीलापन, साथ में शारीरिक और मानसिक कमजोरी बहुत ही ज़्यादा हो उसको दामियाना से बहुत ही फ़ायदा मिलता है और ये टेस्टोस्टेरोन का लेवल भी बढ़ाता है, तो इससे जोश में वापस एस्टाब्लिश हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा शारीरिक और मानसिक दुर्बलता जो होती है इसमें भी इससे आराम मिलता है। और मित्रों इसकी लास्ट जो मेडिसिन है साइडोनिया वल्गारिस। अगर बहुत ही ज़्यादा मास्टरबेशन की वजह से लिंग पतला पड़ गया हो, लिंग में टेढ़ापन हो गया हो और जो इसकी नसें वो कमज़ोर हो गई हो, तो साइडोनिया वल्गारिस का मदर टिंचर 13 बूंदे दिन में 3 बार आधे कप गुनगुने पानी के साथ लेने से लिंग में वापस स्ट्रेंथ आ जाती है और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाती है। उम्मीद ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। Please subscribe my channel and press the bell icon. नमस्कार, जय हिंद।